इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि किस तरह से आप लोग अपने सर्वर्स को सेटअप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर प्लान कर रहा हूँ एक मिनी सीरीज़ जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग सर्वर बना सकते हैं, अपना एक सर्वर क्रिएट कर सकते हैं ऑनलाइन, और एक सर्वर क्रिएट करने के बाद उस सर्वर में कैसे deployment कर सकते हैं। मैं आप लोग को बताता हूँ सर्वर क्यों आप लोग इस्तेमाल करने चाहेंगे और आप लोग सर्वर को सही तरह से क्यों इस्तेमाल करना चाहेंगे। कभी भी आप कोई वेबसाइट डिप्लॉय करना चाहते हो, मान लो मैंने एक वेबसाइट बनाई, ये मान लो एक वेबसाइट है जो कि मैंने बनाई और मैं इसको अब डिप्लॉय करना चाहता हूँ, यानी कि मैं चाहता हूँ कि जो पब्लिक है वो देखे इस वेबसाइट को। किस तरह से मैं इस वेबसाइट को एक डोमेन के थ्रू एक सर्वर से लिंक कर सकता हूँ ताकि कभी भी कोई डोमेन पर जाए तो मेरी वेबसाइट दिखे। फॉर एग्जांपल, अगर मैं एग्जांपल लूँ अपनी साइट का CodeWithHarry dot com, तो आप लोग को इस तरह से मेरी साइट दिख जाएगी। आप जब भी डालेंगे CodeWithHarry dot com, blog section में जाएंगे तो ब्लॉग दिखेगा, और आप लोग अगर कोई भी ब्लॉग पढ़ना चाहें तो उस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग को ब्लॉग यहाँ पर दिख जाएगा। ठीक है, कभी भी आप लोग कोई ऐसी वेबसाइट बनाते हैं जिसको बहुत सारे यूज़र्स यूज़ करेंगे तो ये आपकी जिम्मेदारी बन जाती है आप उसको सही तरह से डिप्लॉय करें। और आप अगर एक अच्छे वेब डेवलपर हैं तो ये स्किल भी आप लोग को आनी चाहिए कि आप लोग अपने सर्वर में अपनी वेबसाइट्स को डिप्लॉय कर सकें या किसी भी तरह की दूसरी सर्विस को डिप्लॉय कर सकें। मान लो मैं Django में अपनी वेबसाइट बना रहा हूँ तो मैं चाहूँगा सही से उसको डिप्लॉय कम से कम कर पाऊँ, क्योंकि अगर मैं उसको डिप्लॉय ही नहीं कर पा रहा हूँ सही से तो मेरे यूज़र्स यूज़ नहीं कर पाएंगे, या हो सकता है कि डेढ़ सौ दो सौ यूज़र्स आने के बाद मेरा सर्वर क्रैश हो जाए, मैंने कोई गलती कर दी अगर, या फिर डेवलपमेंट सर्वर यूज़ कर दिया। तो ये सारी तरीके मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या करना चाहिए आप लोगों को, क्या सही प्रैक्टिस है जिससे कि आप लोगों के यूज़र्स जो हैं वो कभी भी डाउन टाइम फेस ना करें। आप लोगों ने सुना होगा काफ़ी कि यार इतने यूज़र्स आ गए और जो है सर्वर्स क्रैश हो गए। आइडियली ये सर्वर्स क्रैश नहीं होने चाहिए थे। आइडियली ये जो सेटअप है कुछ ऐसा होना चाहिए था कि जितने यूज़र्स आ रहे हैं, अगर पूरी इंडिया किसी वेबसाइट को विजिट करने वाली है तो आप लोगों को सर्वर भी कुछ उस तरह से बनाने पड़ेंगे, अपना सेटअप भी कुछ उस तरह से बनाना पड़ेगा कि पूरी कंट्री जो है यूज़ कर पाए उसको। तो यहाँ से मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, ये गाइड मैंने कुछ लिखी हुई है, मैं आप लोगों को इस गाइड के थ्रू बताऊंगा कि कैसे आप लोग सर्वर अपना बना सकते हैं, कैसे उसमें Django या फिर Flask या फिर अगर आपने सिंपल बूटस्ट्रैप से कोई वेबसाइट बनाई है, एंगुलर से वेबसाइट बनाई है, मतलब किसी भी तरह से आपने वेबसाइट बनाई हो, आप किस तरह से उसको डिप्लॉय कर सकते हैं सही तरीके से, वो सही तरीका क्या है और वो तरीका क्यों इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास वर्चुअल प्राइवेट सर्वर का एक कॉन्सेप्ट होता है जो कि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ यहाँ पर जल्दी से। वर्चुअल प्राइवेट सर्वर क्या चीज़ है, सबसे पहले इस बारे में बात कर लेते हैं। We for virtual, यानी कि एक्चुअल में आपके पास कंप्यूटर नहीं है, ये कंप्यूटर है, ये मेरे पास अभी एक्चुअल में यहाँ रखा हुआ है। ये कंप्यूटर मैं आप लोगों को कैमरा घुमा के नहीं दिखा सकता, बट ये जो कंप्यूटर है ये एक्चुअल में मैं टच कर सकता हूँ। ठीक है, ये फ़ोन है मेरा, इसको मैं एक्चुअल में टच कर सकता हूँ, ये ये मेरे पास है फ़ोन, ठीक है। तो ये वर्चुअल नहीं है, ये रियल है। लेकिन वर्चुअल प्राइवेट सर्वर क्या होता है? वर्चुअल होता है यानी कि वो मेरे सामने नहीं है, वो किसी लोकेशन पर रखा हुआ है और मैं उस लोकेशन पर रखे हुए सर्वर को एक्सेस करूँगा किसी तरीके से, ठीक है। तो जो भी तरीका हो उस सर्वर को एक्सेस करने का, मैं अपने यहाँ से, अपने इस कंप्यूटर से उस कंप्यूटर को एक्सेस करूँगा और उस कंप्यूटर पर कोई भी टास्क शेड्यूल कर सकता हूँ और वो काम जब हो जाएगा तो मैं उसको देख सकता हूँ। तो इसीलिए वर्चुअल प्राइवेट सर्वर इसको बोला जाता है। सर्वर तो एक्चुअल में है लेकिन मेरे सामने नहीं है, कहीं और रखा हुआ है। और इस तरह का सर्वर हम यूज़ करते हैं वेब डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि मैं अपने इस कंप्यूटर को वेब डेवलपमेंट के लिए यूज़ नहीं कर सकता। मैं 24 घंटे इसमें इंटरनेट लगा कर नहीं रख सकता, मैं 24 घंटे इसमें बिजली लगा कर नहीं रख सकता। लाइट चली गई या कोई डाउन टाइम आ गया या मुझसे कोई गलती हो गई तार वार खींचने में, तो यूज़र्स को डाउन टाइम लगेगा। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, एक वर्चुअल प्राइवेट सर्वर बनाते हैं। अब इस तरह के वर्चुअल प्राइवेट सर्वर्स को बनाने के लिए हमारे पास बहुत सारी सर्विसेज होती हैं, बहुत अलग अलग तरह के वेंडर्स हैं। जैसे कि एक वल्टर नाम का वेंडर है, ठीक है। आप वल्टर से यहाँ पर एक सर्वर बना सकते हैं, आप DigitalOcean से यहाँ पर एक सर्वर बना सकते हैं, और भी बहुत सारे हमारे पास हैं। आप यहाँ पर लिनोड करके एक है, और मैं आप लोग को यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि ये सारे के सारे जो प्रोवाइडर्स हैं ये मार्केट में काफ़ी अच्छी तरह से रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि ये पैसे कमाते रहें। देखो 10 करोड़ यूएस डॉलर का रेवेन्यू है लिनोड का, तो ये बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि आपको इनसे दिक्कत हो। तो आप किसी भी प्रोवाइडर को पकड़ सकते हैं, वो आपको कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। मैंने जो टेस्ट किया है वो है DigitalOcean, जो कि मैंने एक्चुअल में सालों से, इनफैक्ट कॉलेज टाइम से मैं DigitalOcean यूज़ कर रहा हूँ और मैंने DigitalOcean हमेशा से इस्तेमाल करा है। तो मैंने जो भी काम करा है आज तक DigitalOcean के थ्रू ही VPS बनाकर करा है और मुझे आज तक DigitalOcean ने डिसअपॉइंट नहीं करा। इनफैक्ट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, मैंने लिनोड और वल्टर ट्राई नहीं किया है, मैंने ब्लू होस्ट बहुत पहले एक बार ट्राई किया था, बट मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना ही चाहता हूँ कि मैंने जो टेस्ट किया है जो कि मेरे लिए काम करता है बहुत बढ़िया, वो है DigitalOcean, चाहे पैसों के टर्म्स में हो या किसी भी चीज़ के टर्म्स में हो। तो आप लोग जो है आपके टाइम पर कौन सा प्रोवाइडर कितना सस्ता दे रहा है या फिर क्या ऑफर दे रहा है उसके हिसाब से चूज़ करना। लेकिन यहाँ पर DigitalOcean जो है मेरे लिए बहुत अच्छा काम करता है, तो मैं DigitalOcean का इस्तेमाल करूँगा। तो यहाँ पर DigitalOcean में मैं लॉगिन करता हूँ, आप लोग यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं। और जब आप अकाउंट बना रहे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना एक रेफरल कोड दिया हुआ है, अगर आप किसी को रेफ़र करते हो तो उसको सौ डॉलर मिल जाते हैं, ठीक है। तो वो कोड आप लोग ले लेना, आप जैसे ही अकाउंट बनाओगे, कार्ड ऐड करोगे तो आपका जो है यहाँ पर आपको मिल जाएंगे सौ डॉलर, ठीक है। मेरा ऑलरेडी यहाँ पर अकाउंट बना हुआ है, आप लोग बना लेना अकाउंट, आप लोग का नहीं बना हुआ है तो, और आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक को यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो, ये जो प्रोजेक्ट्स हैं आप लोग एक्चुअली ग्रुप कर सकते हो अपनी ड्रॉपलेट्स को। और जब मैं कहता हूँ droplet तो उसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। DigitalOcean के अंदर एक सर्वर को droplet कहा जाता है, ठीक है। ये DigitalOcean वाले कहते हैं, वैसे आप सर्वर कहो, VPS कहो, लेकिन ये लोग VPS को droplet कहते हैं, ठीक है। Droplet का मतलब होता है क्लाउड पे कंप्यूटर, क्लाउड का मतलब होता है कहीं पर रखा हुआ है और आप उसको इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो गाइड बनाई हुई है जिसका लिंक भी मैं आप लोग को दे दूंगा, और यहाँ पर मैंने अच्छे से लिखा हुआ है सब कुछ। और ये मैंने गाइड क्यों बनाई ये भी मैं आप लोग को बताता हूँ।
मैंने ये एक्चुअल में इसलिए बनाई है क्योंकि जो बहुत सारी ऑनलाइन गाइड्स हैं उसमें इशू क्या होता है, तो वो बहुत ज़्यादा लंबी होती हैं, बिगिनर फ्रेंडली नहीं होती हैं, या फिर कुछ कमांड्स होते हैं वो नहीं चलते हैं। तो मैंने एक गाइड भी लिख दी है, स्क्रीनशॉट्स भी लगा दिए हैं, ये वीडियो भी बना दिया है और मैं करके भी बताऊंगा। एक बार मैं कर चुका हूँ इस चीज़ को जब मैं ये आर्टिकल लिख रहा था तब, एक बार और कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगा सामने सामने। तो यहाँ पर जो है आप लोग इसको देख सकते हो और मेरे हिसाब से यार ये तो आप लोगों को अच्छी तरह से समझा देगा VPS क्या होता है, दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको पढ़ लेना आप लोग। मैंने बेसिकली ये लिखा है यहाँ पर कि आप लोग जो है एक VPS, एक सर्वर को जब सेटअप करोगे तो आप चार स्टेप्स प्राइमरीली करोगे। एक तो सबसे पहले उसको क्रिएट करोगे सर्वर को, ठीक है, VPS को क्रिएट करोगे। दूसरी चीज़ है आप लॉगिन करोगे उसमें, फिर आप एक non-root user बता बनाओगे जिसके बारे में मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा, और उसके बाद आप लोग firewall सेटअप करोगे, उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। तो ये चार हाई लेवल स्टेप्स हम लोग करेंगे और मैं आप लोगों को इन सारी स्टेप्स के बारे में बताता हूँ। सबसे पहली स्टेप जो है यहाँ पर हमारी क्रिएटिंग अ VPS, VPS को क्रिएट करना, यानी कि एक droplet बनाना। DigitalOcean वाले VPS को droplet बोलते हैं। हो सकता है आप वल्टर में कर रहे हैं, लिनोड में कर रहे हैं, स्टेप्स काफ़ी सिमिलर होंगी, ठीक है। अगर आप DigitalOcean में कर रहे हो तो फॉलो करो, ठीक है। मैं DigitalOcean में ही करूँगा आने वाले ट्यूटोरियल्स भी। तो यहाँ पर देखो क्रिएट पर क्लिक करके अब देखो मेरी एक droplet यहाँ पर बनी हुई है। ये वो droplet है जो कि मैंने इस आर्टिकल को लिखने के दौरान बनाई है, ठीक है। मैं एक और बना लूँगा। आप लोग जो है आ, सिर्फ एक आपके यहाँ पर लिख कर आएगा कुछ ऐसा कि there is no droplet या कुछ ऐसा मैसेज आएगा। क्रिएट पर आप क्लिक करें, ड्रॉपलेट्स पर क्लिक करें, आप एक droplet बना सकते हैं, ठीक है। मैंने देखो यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स भी लगा रखे हैं। droplet पर आप क्लिक करें, उसके बाद आप यहाँ पर ये तीन चीज़ें चुन लें। मैं बताता हूँ ये तीन चीज़ें क्या हैं। ये तीन चीज़ें, पहली चीज़ तो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। मैं यहाँ पर उबंटू चुन रहा हूँ, मैं यहाँ पर उबंटू 21 चुन सकता हूँ या उबंटू 20 भी चुन सकता हूँ, ठीक है। मैं उबंटू 20 चुन रहा हूँ, ठीक है। 21 भी आप लोग चुन सकते हो, 16, 18, बहुत सारे वर्जन हैं उबंटू के, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं यहाँ पर 20.04 सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये LTS वर्जन है, लॉन्ग टर्म सपोर्ट वर्जन है, इसलिए मैं 20.04 सेलेक्ट कर रहा हूँ। वैसे आप 21 भी करोगे तो भी काम चल जाएगा, but LTS version recommended होता है, आप लोग इसको यहाँ पर सेलेक्ट करें। शेयर्ड CPU प्लान यानी कि बेसिक वाला आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लें जो कि ऑलरेडी सिलेक्टेड होगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, अड़तालीस डॉलर पर मंथ वाली droplet ना चुन के छः डॉलर पर मंथ वाली चुने, क्योंकि यार अड़तालीस डॉलर आपके लगेंगे नहीं तो पर मंथ के, और घंटे के इतने पैसे लगेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है जो आपके क्रेडिट्स मिले हुए हैं, अगर आपने मेरा रेफरल लिंक यूज़ किया है तो आपको शायद क्रेडिट्स मिले होंगे, और उनमें से आपके अड़तालीस डॉलर कटेंगे महीने के, जो कि आप नहीं चाहेंगे, छः डॉलर से कटवाना चाहेंगे। पहले सस्ता होता था, ये मैं बता रहा हूँ आपको, पाँच डॉलर का होता था, एक डॉलर बढ़ा दिया इन्होंने, कोई बात नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं रेगुलर इंटेल में देखता हूँ, रेगुलर इंटेल में मुझे पाँच डॉलर का मिल गया। हाँ यार, यहाँ पर देखो प्रीमियम इंटेल में छः डॉलर है, रेगुलर इंटेल में पाँच डॉलर है। तो अपन रेगुलर इंटेल में S D S S D करेंगे। क्या करना है हमको, प्रीमियम एक डॉलर नहीं देना हमको, पाँच डॉलर में। हाँ यार पाँच डॉलर का आज भी है, बढ़िया, पाँच डॉलर वाला ही चुने आप, कम से कम वाली droplet बनाएं, और कुछ घंटों में आप अगर डिस्ट्रॉय करेंगे अपनी droplet को तो ये आपके पैसे लगेंगे। इसको आप देख लेना कितने रुपए बनते हैं, ठीक है।
तो ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि आपका डेटा सेंटर रीजन कौन सा है आप ये चुनेंगे। मैं बैंगलोर चुन रहा हूँ, इंडिया में हूँ। तो बेसिकली होता क्या है ना कि आप इसको चुनना चाहेंगे वहाँ पर जहाँ पर आपके यूज़र्स हैं, जहाँ पर आप हैं वहाँ पर नहीं चुनेंगे आप, जहाँ पर आपके यूज़र्स हैं वहाँ पर चुनेंगे। ऐसा क्यों बोला मैंने? ऐसा मैंने इसलिए बोला क्योंकि आपके यूज़र्स आपकी साइट को एक्सेस करेंगे। आप तो कर ही लेंगे किसी भी तरह से, आप तो अगर स्लोली भी कर लेते हैं एक्सेस तो कोई दिक्कत नहीं है। आपके यूज़र्स जो हैं वो आपकी प्रायोरिटी होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपके यूज़र्स यूएस में हैं तो आप यहाँ पर इन दोनों में से चुन सकते हैं, कोई सिंगापुर में है तो यहाँ चुन सकते हैं। अगर यूएस सिंगापुर के बीच में है, अ, कहीं पर तो आप देख लेना मैप वर्ल्ड का और उसमें से उसके हिसाब से कर लेना, ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है, बस थोड़ा बहुत पड़ता है। अगर इंडिया में यूज़र्स बैंगलोर चुन लो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सब कुछ को डिफ़ॉल्ट करते हुए आप यहाँ पर पासवर्ड पे क्लिक करें। तो आप लोग यहाँ पर अपना एक पासवर्ड चुन लें। मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप किया है अभी, आप लोग भी कर लेना टाइप, ठीक है। और उसको देखना चाहते हो पासवर्ड को तो यहाँ क्लिक करके देख लेना, मैं नहीं दिखा रहा आपको अपना पासवर्ड, ठीक है। अब यहाँ पर होस्ट नेम को आप बदल सकते हो, या तो ऐसे ही रहने दो या बदल लो, ठीक है। मैंने होस्ट नेम बदला नहीं है उस गाइड में जो कि मैंने आप लोगों को भी दिखाई थी, मैं लेकिन यहाँ पर बदल के आपको दिखाना चाहता हूँ। मैं यहाँ पर लिख दूंगा चेंज होस्ट नेम, या फिर एक काम करते हैं, मान लो मेरी एप्लीकेशन जो है वो मैं बना रहा हूँ किसी एक बहुत बड़ी कंपनी के लिए, ठीक है। तो मैं कंपनी नेम नाम से रख देता हूँ। एक काम करते हैं, हम लोग CodeWithHarry क्यों नहीं लिख रहे हैं, CodeWithHarry लिख देते हैं होस्ट नेम, ठीक है। होस्ट नेम CodeWithHarry रख दिया। अब यहाँ पर ये कह रहा है कौन से प्रोजेक्ट के अंदर आप रखना चाहते हैं इस droplet को। मैं ट्यूटोरियल्स के अंदर ही रखना चाहता हूँ। ये मेरी प्रोडक्शन की एप्लीकेशंस है, ये मेरी वो एप्लीकेशंस हैं जो कि, अ, CodeWithHarry से रिलेटेड है, जैसे कि CodeWithHarry dot com website, और ये ट्यूटोरियल्स के लिए मैंने बनाई है, ठीक है। तो ये मेरी सारी प्रोडक्शन एप्लीकेशन आ जाती हैं। यहाँ पर मेरी CodeWithHarry चैनल जो है उससे रिलेटेड कुछ भी बनता है तो आ जाता है। और यहाँ ट्यूटोरियल्स, किसी भी तरह का ट्यूटोरियल अगर मैं बना रहा हूँ तो वो यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो मैंने ऐसे करके ग्रुप किया हुआ है। आप जो है अपने हिसाब से ग्रुपिंग कर सकते हैं इसकी, ठीक है। प्रोजेक्ट्स अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं यहाँ पर अभी क्रिएट droplet पे क्लिक करूँगा और क्रिएट droplet पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना पड़ता है आपको। तो यहाँ पर थोड़े से वेट के बाद आप लोग देखो यहाँ पर CodeWithHarry लिख कर आ गया है और यहाँ पर मेरी droplet को एक आईपी एड्रेस मिल गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो droplet है, मेरा जो VPS है वो बन गया है, ठीक है। droplet तो जो DigitalOcean वाले कहते हैं, ठीक है। मेरा VPS यहाँ पर बन चुका है। अब इस आईपी के थ्रू मैं लॉगिन कर सकता हूँ अपने इस VPS में, अपने इस रिमोट कंप्यूटर में, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो, एक बार आपको आईपी एड्रेस मिल गया, आप अब कर सकते हो इनिशियल लॉगिन, यानी पहला लॉगिन अपने VPS में। अब कैसे करोगे आप लोग पहला लॉगिन? तो जो पहली स्टेप है सर्वर पर वो है आप लॉगिन करो, और लॉगिन करने के लिए आपको क्या चाहिए, आईपी एड्रेस। कहाँ लॉगिन करना चाहते हो? तो ऐसा है कि जैसे मेरा एक VPS है, आपका एक VPS है, आपके पड़ोस वाले का एक VPS है, कौन से कंप्यूटर को आप कनेक्ट करना चाहते हो आपको बताना पड़ेगा ना, तभी तो आप लॉगिन करोगे।
अब यहाँ पर देखो ये कमांड आप लोग एग्जीक्यूट करो, ये कमांड एग्जीक्यूट करके आप लोग लॉग इन कर सकते हो। बट हाँ, यहाँ पर आपको अपनी आईपी एड्रेस डालना है, ये ऐसे के ऐसे कॉपी करके एग्जीक्यूट मत कर देना, ठीक है। तो वो भी एक बात है। राइट क्लिक करके यहाँ पर मैं पावर शेल खोलूंगा और पावर शेल खोलने के बाद ये जो कमांड है इसको कॉपी करूँगा, बट इस वाले को कॉपी करूँगा, उस वाले को कॉपी नहीं करूँगा। और राइट क्लिक से पेस्ट हो जाता है पावर शेल में। और यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ, आप इस पर क्लिक करोगे ना तो कॉपी हो जाता है ये droplet का आईपी। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, बैक स्पेस करके यहाँ पर आईपी लगा दूंगा, राइट क्लिक से पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। एंटर मारूंगा तो ये मुझसे कह रहा है कि authenticity of host can't be established, तो आपको यहाँ पर येस टाइप कर देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको पासवर्ड टाइप कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर पासवर्ड टाइप कर दें, मैं भी पासवर्ड टाइप कर रहा हूँ, बहुत खतरनाक मैंने पासवर्ड चुना हुआ है और आप भी खतरनाक ही चुनना। क्यों कह रहा हूँ ऐसा मैं? ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि लोग जो हैं वो लॉगिन करने का ट्राई करते रहते हैं। आपकी आईपी एड्रेस अगर पब्लिक हो गया तो लोग क्रैक कर सकते हैं, पासवर्ड पॉसिबल है अगर आपने फालतू पासवर्ड लगा रखा है तो। इसलिए बहुत खतरनाक रखना है पासवर्ड कि कोई गेस ही ना कर पाए दस जन्म लेने के बाद भी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एक बार हमने यहाँ पर लॉगिन कर लिया तो देखो यहाँ पर root at CodeWithHarry लिख कर आ गया। इसका मतलब क्या है कि मेरा जो रूट यूज़र है वो इस VPS पर लॉगिन कर चुका है, यानी कि जो कंप्यूटर मैंने रेंट किया हुआ है, यानी कि जो VPS मैंने रेंट किया हुआ है, अब मैं उसको एक्सेस कर सकता हूँ, अब मैं उस पर कमांड्स एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। तो कुछ बहुत ही बेसिक लिनक्स के कमांड होते हैं। एल एस, एल एस से क्या होता है, एल एस आपको बताता है कि जिस करंट फोल्डर में आप हैं उसमें क्या क्या है। तो यहाँ पर देखो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, कुछ नहीं है उस फोल्डर में। पी डब्ल्यू डी जो आपकी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी है उसमें क्या है, ठीक है। और यहाँ पर देखो आपकी ये प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी क्या है बेसिकली, उसमें क्या है नहीं, प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी आपकी क्या है। तो पीडब्ल्यूडी क्या करेगा, आपकी कौन सी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी है वो प्रिंट कर देगा। पीडब्ल्यूडी यहाँ पर स्लैश रूट प्रिंट कर रहा है। एलएस लिखोगे तो रूट पे कुछ नहीं है। सीडी से क्या होता है, आप सीडी करके कहीं और फोल्डर में जा सकते हो। जैसे मान लो आप अपने कंप्यूटर में सी फोल्डर में हो, लोकल डिस्क सी में, अब आप प्रोग्राम फाइल्स में जाना चाहते हो, आप डबल क्लिक करते हो प्रोग्राम फाइल्स में, आप प्रोग्राम फाइल्स के अंदर चले जाते हो। यहाँ पर ऐसा नहीं होता, यहाँ पर सी डी यूज़ करना पड़ता है। तो C D dot dot slash करने से क्या होता है कि एक कदम पीछे चले जाते हो आप। अब मैं पी डब्ल्यू डी प्रिंट करूंगा तो देखो यहाँ पर स्लैश प्रिंट हो रहा है, पहले मैं स्लैश रूट के अंदर था, अब मैं एक कदम पीछे आ गया। अब मैं एल एस करूँगा तो यहाँ पर देखो यहाँ पर ये सारे के सारे फोल्डर्स बने हुए हैं, ठीक है। एक्चुअली हो क्या रहा है ना कि ये जो फोल्डर्स यहाँ पर हैं वो ब्लू कलर से दिखाई दे रहे हैं और मुझे करना पड़ेगा इसका कलर चेंज, ठीक है। तो ये कलर जो है वो ब्लू को ब्लू मैच कर जा रहा है, जिसकी वजह से दिक्कत हो रही है। एक काम करता हूँ, कुछ ऐसा कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखो अभी दिख रहा है यहाँ पर, ये देखो lib thirty two, lib, lib sixty four. तो यहाँ पर जो कलर है ना वो कुछ ऐसा चुनना पड़ेगा आपको कि दिक्कत ना करे, ठीक है। तो कलर जो स्क्रीन बैकग्राउंड का कलर है वो तो मैंने ये चुन लिया, और जो स्क्रीन टेक्स्ट का कलर है उसको मैं थोड़ा डार्क चुन लेता हूँ, ब्लैक, ठीक है। उसके बाद भी ये देखो इस कलर से आ रहा है। तो मतलब बेसिकली क्या है कि अलग-अलग तरह के टर्मिनल्स का अलग-अलग हिसाब होता है। अब यहाँ पर देखो स्क्रीन बैकग्राउंड ये है, स्क्रीन बैकग्राउंड को मैं थोड़ा सा डार्क ही चुन लेता हूँ, लाइट ही चुन लेता हूँ, ऐसी बात है तो ठीक है। ये लो जी, अब दिख जाएगा सब कुछ, lib thirty two, lib x thirty four, और जैसा अच्छा लगे आप लोग वैसा कर लो, ठीक है। कोई ऐसी बात नहीं है कि आपको एक ही कलर चुनना है। तो यहाँ पर आप और भी कोई टर्मिनल अगर यूज़ कर रहे हो, जैसे मान लो आप अगर यूज़ कर रहे हो अपने उबंटू मशीन का टर्मिनल, या फिर आपने अगर मान लो कोई सेंटोएस मशीन है आपकी, लिनक्स डाला हुआ है आपने अपने कंप्यूटर में, तो टर्मिनल थोड़ा सा डिफरेंट आएगा, बट कुल मिला के हिसाब यही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लॉगिन कर लिया, हम कंप्यूटर के अंदर आ गए, जैसे कि मैंने यहाँ पर भी दिखाया आप लोगों को। और इस कंप्यूटर में आने के बाद हम लॉगिन हो चुके हैं रूट यूज़र से। अब ये इंपॉर्टेंट है जो बात मैं अभी आप लोग को बताने जा रहा हूँ। हम लोग अभी लॉगिन हुए हैं रूट यूज़र से। अब ये रूट यूज़र क्या होता है? रूट यूज़र वो यूज़र है जो कि हमें DigitalOcean ने बना कर दिया, ठीक है। ये एक ऐसा यूज़र होता है किसी भी लिनक्स मशीन में जिसको सारे एक्सेस होते हैं, यानी कि ये एडमिनिस्ट्रेटर होता है। विंडोज़ में जैसे आपका एडमिनिस्ट्रेटर होता है ना, वैसे ही लिनक्स में आपका क्या होता है, लिनक्स में आपका रूट होता है, ठीक है। तो रूट कुछ भी कर सकता है, कोई भी फाइल डिलीट कर सकता है, कोई भी प्रोग्राम अनइंस्टॉल कर सकता है, किसी भी नए यूज़र को ऐड कर सकता है, किसी भी ऐड हुए हुए यूज़र को भगा सकता है, यानी कि डिलीट कर सकता है यूज़र, कुछ भी कर सकता है, उसका कंप्यूटर होता है, ठीक है। तो हम कभी-कभी ये नहीं चाहते हैं। जैसे मान लो मैं ये सर्वर का एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, अब मैं चाहता हूँ कि मैं किसी दो तीन और लोगों को इस सर्वर पर लेकर आऊँ ताकि वो इस सर्वर पर काम करें। क्या मैं उनको रूट का पासवर्ड दूंगा अपना? क्या ये आपको सही लगता है सुनने में? नहीं, ऐसा मैं नहीं करूँगा, रूट का पासवर्ड नहीं दूंगा। मैं उनके नाम के यूज़र्स बनाऊंगा इस कंप्यूटर पे, ठीक है। इस कंप्यूटर पे मैं उनके नाम के यूज़र्स बनाऊंगा और वो लोग जो है अपने यूज़र अकाउंट से लॉगिन करेंगे। तो उससे मुझे पता चलता रहेगा कि क्या कौन कर रहा है, और अगर उनमें से किसी को मुझे कोई भी एक्सेस देना है तो मैं दे सकता हूँ, कोई एक्सेस हटाना है तो हटा सकता हूँ। तो मैं लोगों को ऑनबोर्ड कर सकता हूँ इस तरह से। क्या मैं खुद रूट से चलाऊँगा कंप्यूटर? अच्छा, एक बात करते हैं, क्या मैं चला सकता हूँ? हाँ, डेफिनेटली मैं चला सकता हूँ। देखो इतना सही चल रहा है, सब कुछ मैं कर पा रहा हूँ, लेकिन ज़रा सोचो अगर गलती से मैंने कोई कमांड ऐसा रन कर दिया जिसने कि इस पूरे कंप्यूटर को ही हिला दिया, जैसे मान लो मैं कोई इंपॉर्टेंट डायरेक्टरी डिलीट कर देता हूँ या फिर कोई इंपॉर्टेंट प्रोग्राम अनइंस्टॉल कर देता हूँ, ज़रा सोचो कितना बड़ा इनकन्वीनियंस हो जाएगा यूज़र के लिए, कितना परेशान हो जाएगा यूज़र अगर ऐसा कुछ होता है तो। तो मैं नहीं चाहता कि जो मेरा यूज़र, यानी कि जो मेरी वेबसाइट का यूज़र जो कि इसमें मैं होस्ट करने वाला हूँ, उसको कोई दिक्कत हो, तो ताकि एक्सीडेंटली मैं कुछ ना कर बैठूँ, इसलिए मैं खुद भी रूट से लॉगिन नहीं करूँगा। मैं अपना भी एक यूज़र अकाउंट बनाऊंगा और मैं उससे लॉगिन करूंगा, लेकिन अपने यूज़र अकाउंट को मैं रूट एक्सेस दे दूंगा। इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब यह है कि जब मैं चाहूँगा तब मैं रूट बन जाऊँगा और जब मैं चाहूँगा तब मैं अपना यूज़र अकाउंट में आ जाऊंगा। वो कैसे करेंगे ये भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो, मैंने लिखा हुआ है कि एक नया non-root user हम लोग ऐड करेंगे, क्योंकि रूट से हम लोग नहीं चाहते कि लॉगिन करें, हम खुद लॉगिन नहीं करेंगे ना हम दूसरों को लॉगिन करवाएंगे रूट से। रूट से कोई लॉगिन नहीं करेगा सर्वर में, हम यूज़र बना लेंगे और उसके बाद कभी भी रूट से लॉगिन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक non-root user बनाऊँगा और उस non-root user का नाम है हैरी, ठीक है। अगर आप किसी और का नाम रखना चाहते हैं, जो यूज़र अकाउंट है किसी और का बनाना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर डाल दें। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ऐड यूज़र हैरी करूँगा। ये कुछ भी हो सकता है, इस नाम से वो बंदा लॉगिन करेगा, ठीक है। मैं हैरी नाम से लॉगिन करना चाहता हूँ इस सर्वर पे, तो मैं एंटर मार दूंगा। और यहाँ पर देखो ये मुझसे कुछ सवाल पूछ रहा है, ये कह रहा है कि एक होम डायरेक्टरी आपकी क्रिएट कर दी गई है स्लैश होम स्लैश हैरी पर, पासवर्ड बताओ। वो पासवर्ड मैं बहुत ही सिंपल सा चुन सकता हूँ, जो कि मैंने एक्चुअल में बहुत ही सिंपल सा चुना है। मैं नहीं चाहता यहाँ पर कि मैं जो है एक ऐसा पासवर्ड चुनूँ जो कि हैक हो जाए, बट यहाँ पर सिंप्लिसिटी के लिए मैंने कर लिया, ठीक है। एंटर मारूंगा, कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन मैं ब्लैंक छोड़ सकता हूँ। और यहाँ पर ये पूछ रहा है क्या ये इन्फॉर्मेशन सही है, येस ये सही है, और यूज़र अकाउंट बन चुका है। लेकिन एक मिनट, अभी लॉग आउट मत करना, यानी कि इसको अभी बंद मत करना, बंद कर दोगे तो दिक्कत हो जाएगी। बंद नहीं करना है अभी, हमें कुछ और काम करने हैं जो कि हम कंप्लीट करेंगे, उसके बाद इसको बंद करके हैरी से लॉगिन करेंगे, ठीक है। क्या है वो काम? सबसे पहला काम जो हम करेंगे वो है firewall सेटअप करेंगे। बट उससे भी पहले, उससे भी पहले हम क्या करेंगे कि हम लोग यहाँ पर हैरी को स्यूडो एक्सेस देंगे। अगर ये वो यूज़र है जिसको आप रूट एक्सेस देना चाहते हैं, यानी कि हैरी तो मैं खुद हूँ ना, तो मैं चाहूँगा कि मैं जब मन चाहे स्यूडो कर लूँ अपने आप को, और जब मन चाहे मैं जो है non-root user कर लूँ अपने आप को। तो मैं अपने आप को रूट यूज़र कर सकता हूँ और non-root user कर सकता हूँ। जब जब मुझे कोई ऐसा कमांड चलाना पड़ गया जो कि मुझे इंक्रीज प्रिविलेज के साथ चलाना है, तब मैं क्या करूँगा, मैं रूट बन जाऊँगा। और जब मैं नॉर्मल काम कर रहा हूँ जैसे कि फाइल्स देखना, डायरेक्टरी देखना, तब मैं बिना रूट के ही वो सारे काम करूँगा। तो ऐसा करने के लिए मुझे एक्सेस देनी पड़ेगी अपने आप को, और मैंने यहाँ पर एग्जीक्यूट कर दिया command user mod minus A G sudo Harry. कुल मिला के मैं ये कह रहा हूँ कि हैरी को बना दो एक स्यूडो यूज़र। स्यूडो यूज़र का मतलब जो रूट बन सकता है, जो कि क्या बन सकता है, रूट बन सकता है। तो अभी तो मैं हूँ ही रूट, ठीक है, लेकिन अभी जब मैं हैरी से लॉगिन करूँगा तो आप देखना मैं रूट नहीं रहूँगा, वो भी आपको दिखाऊंगा अभी मैं। बट हमने जो है ये काम कर लिया। अब हमने कुल मिला के मैं कहूँगा 99% काम कर लिया अपने सर्वर को सेटअप करने का। अभी हम इतना करते हैं तो काम हमारा चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हम एक काम और करेंगे जो कि है firewall सेटअप। देखो यार, हमारा सर्वर जो है वो है पब्लिक, ठीक है, और हम उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अनवांटेड कनेक्शन से। जब हमारे सर्वर की आईपी पब्लिक है, सबको पता चल गया है कि यहाँ पर हमारा सर्वर मौजूद है इस आईपी पर, तो जाहिर सी बात है कि लोग उसमें अलग-अलग पोर्ट्स चेक करेंगे कौन से खुले हुए हैं। लोग ये देखेंगे कि इसमें लॉगिन किया जा सकता है क्या। लोग कोशिश करेंगे कि उसके अलग-अलग पोर्ट्स को हिट करें। क्या हम ऐसा चाहेंगे? हम ऐसा नहीं चाहेंगे। क्यों नहीं चाहेंगे? क्योंकि यार जब भी कोई यूज़र हिट करेगा हमारे कंप्यूटर में कुछ भी करेगा तो हमारा कंप्यूटर जो है, जो कि VPS है हमारा, वो कुछ ना कुछ कंप्यूटेशन करेगा। और हम नहीं चाहते कि हमारा जो सर्वर है वो कुछ कंप्यूटेशन करे, क्योंकि यार कंप्यूटेशन के ही तो हम पैसे दे रहे हैं। ज़रा सोचो कि एक करोड़ लोगों ने एक साथ आपके किसी कंप्यूटर के किसी पोर्ट को हिट किया, आपका सर्वर क्रैश हो सकता है सिर्फ उस हिटिंग की वजह से यूज़र्स द्वारा। अब हम लोग नहीं चाहेंगे ऐसा हो, हम चाहते हैं कि सब कुछ रिस्ट्रिक्टेड हो, कुछ भी हम एक्सेस ना दें किसी भी चीज़ की। हाँ, जो वेबसाइट हम होस्ट करेंगे उस पोर्ट को हम खोल देंगे, या आने वाले टाइम में हो सकता है कि पोर्ट 8000 में हम कोई सर्विस चलाएं और हम वो एक्सपोज करना चाहते हैं यूज़र्स को, हाँ वो पोर्ट हम खोल देंगे, वो भी आपको बताऊंगा कैसे खोलते हैं। बट अभी हम सब कुछ बंद करना चाहते हैं, सिर्फ एक चीज़ खोलना चाहते हैं। वो एक चीज़ क्या है? एस एस एच। देखो यार, अगर हमने सब कुछ बंद कर दिया तो हम खुद एक्सेस नहीं कर पाएंगे सर्वर को। तो ज़रा सोचो कि आपने सब कुछ बंद कर दिया और आप फिर बैठे हुए ऐसे करके, ठीक है, वो नहीं करना हमको, ठीक है। हम अपने सर्वर में तो लॉगिन कर पाएंगे कम से कम, तो उसके लिए हमें अलाउ करना पड़ेगा ओपन एस एस एच को। तो मैं ये कमांड कॉपी करूँगा, ओपन एस एस एच को अलाउ करूँगा। ओपन एस एस एच के थ्रू आप सर्वर पे कनेक्ट करते हो तो ओपन एस एस एच को आपको अलाउ करना पड़ेगा। तो मैं इसको पेस्ट करके एंटर मारूंगा और ये देखो यहाँ पर लिखा रहा है रूल्स अपडेटेड, ठीक है, रूल्स अपडेट हो चुके हैं। आप ओपन एस एस एच में जो है आपकी जो firewall है वो आपने अपनी firewall से ये कह दिया कि यार ओपन एस एस एच को अलाउ करो। अब आप यू एफ डब्ल्यू इनेबल कर दें। यू एफ डब्ल्यू एक firewall है जो कि उबंटू सिस्टम पे चलती है, और जो भी मैं बता रहा हूँ अभी मैं उबंटू के कमांड्स आपको बता रहा हूँ, और मेरे हिसाब से उबंटू बेस्ट रहता है। और यहाँ पर देखो मैंने यू एफ डब्ल्यू इनेबल लिखा तो ये कह रहा है कि देखो भाई आप firewall इनेबल कर रहे हो, देख लो आप क्या कर रहे हो, क्या आपको मालूम है आप क्या कर रहे हो, क्योंकि अगर आपको मालूम नहीं है आप क्या कर रहे हो तो दिक्कत हो सकती है। तो एक आपको वार्निंग मिलती है, आप येस कर दें, क्योंकि हमने तो अपने ओपन एस एस एच को अलाउ कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो लॉगिन कर ही लेंगे कंप्यूटर में। एंटर मारूंगा मैं और ये कह रहा है firewall is active and enabled on system startup, यानी कि ये कंप्यूटर, मेरा ये कंप्यूटर नहीं, विंडोज़ वाली मशीन नहीं, ये कंप्यूटर जो कि कहाँ पर है, जो कि बैंगलोर के किसी डेटा सेंटर में है, ठीक है, वहाँ पर ये जो कंप्यूटर रखा हुआ है, ये कंप्यूटर अब जो है इसमें firewall एक्टिव हो चुकी है और जब भी स्टार्ट होगा ये कंप्यूटर तब firewall इनेबल हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम मैंने कर दिया, यू एफ डब्ल्यू इनेबल कर दिया। अब क्या हैरी उस पासवर्ड से जो कि मैंने बनाया है पासवर्ड, उस पासवर्ड से लॉगिन कर सकता है इस कंप्यूटर में? देखते हैं यार, देखते हैं, लॉगिन करके देखते हैं। मैं इसको बंद नहीं करूंगा, हो सकता है मैंने कोई गलती कर दी हो यहाँ पर ओपन एस एस एच को इनेबल करते समय, और अगर कोई गलती कर दी तो हो सकता है कि मैं लॉकआउट हो जाऊँ सिस्टम से। मैं नहीं चाहता कि मैं सिस्टम को कभी एक्सेस ना कर पाऊँ, मैं चाहता हूँ मैं इसको एक्सेस करता रहूँ, इसीलिए मैंने वहाँ पर लॉगिन रहने दिया है। कुछ भी दिक्कत होगी तो मैं यहाँ से ट्रबल शूट कर सकता हूँ। मैं अभी कंप्यूटर के अंदर लॉग्ड इन हूँ, ये देख रहे हो आप, root at the rate of CodeWithHarry, ये दिखा रहा है कि मैं अभी इस कंप्यूटर में लॉग्ड इन हूँ। मैं यहाँ पर आऊँगा, root at the rate of ये ना करने की बजाय मैं यहाँ पर Harry at the rate of ये करूँगा, क्योंकि मैंने हैरी नाम का एक यूज़र अकाउंट बना दिया।
और मैं अपना पासवर्ड डालूंगा। मैंने पासवर्ड डाल दिया, जो मैंने पासवर्ड चुना था वो डाल दिया, और यहाँ पर देखो मैं लॉगिन हो चुका हूँ, यानी कि हमारा हैरी नाम का यूज़र अकाउंट सक्सेसफुली बन गया है। और अब हम कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे, रूट से कभी लॉगिन नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं एग्जिट लिखूंगा तो मैं एग्जिट हो जाऊँगा, ये क्लोज हो जाएगा कनेक्शन और इसको मैं बंद कर दूंगा। मैं रूट से कभी भी लॉगिन नहीं करूँगा, मैं नहीं चाहता मैं रूट से लॉगिन करूँ। मैं ज़रा टर्मिनल का कलर वापस से ब्लू कर लेता हूँ, मुझे पता है थोड़ा सा अजीब सा हो रहा है कलर, और कभी-कभी क्या होता है ना कि करेक्ट कलर कॉम्बिनेशन ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। स्क्रीन टेक्स्ट का कलर वाइट करूँगा मैं, और हाँ ये ठीक है, थोड़ा डार्क थीम टाइप की फीलिंग आ रही है, ठीक है, ये सही है, अपना कमांड प्रॉम्प्ट वाली फीलिंग दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगर एल एस करूँगा तो देखो यहाँ पर, अ, पी डब्ल्यू डी करूँगा तो देखो मैं अपनी होम डायरेक्टरी में हूँ, जो कि मेरे इस यूज़र की होम डायरेक्टरी है। हर यूज़र की एक होम डायरेक्टरी होती है, ये मेरी होम डायरेक्टरी है, हैरी की होम डायरेक्टरी इस कंप्यूटर पे। अब अगर मैं सी डी करके बैक जाऊँ, एल एस करूँ, तो मैं यहाँ पर देखो एक होम डायरेक्टरी में स्लैश होम में आ गया हूँ। एक और कदम पीछे जाऊँ अगर मैं, मैं बाय the way arrow keys से जो है कमांड्स को, अ, देख सकता हूँ जो जो मैंने चलाए हैं। पी डब्ल्यू डी चलाया मैंने, ऊपर एरो की वाली दबा रहा हूँ मैं, अप वाली एरो की। अब मैं C D dot dot slash फिर से रन कर रहा हूँ, तो मैं एक कदम और पीछे आ गया। पहले मैं होम के अंदर था, अब मैं स्लैश पे आ गया हूँ। अब एल एस करूँगा तो मुझे सारे के सारे ये दिख जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये सारे के सारे दिख गए मुझे। अब मैं चाहता हूँ मैं रूट के अंदर जाऊँ, तो मैं सी डी रूट लिखूँगा और आप लोग देखो यहाँ पर क्या लिख कर आया, एक्सेस डिनाइड, परमिशन डिनाइड, आप नहीं जा सकते रूट के अंदर, आपको एक्सेस नहीं है रूट फोल्डर को एक्सेस करने का। तो मान लो कि मैं इस हैरी नाम के यूज़र से लॉग्ड इन हूँ और मुझे ज़रूरत पड़ जाती है रूट फोल्डर के अंदर जाने की, और मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ। तो जब जब मैं अपने आप को एलिवेट करूँगा, एलिवेट का मतलब कि जब जब मैं अपनी एक्सेस बढ़ाकर रूट एक्सेस कर लूँगा, तब तब मैं अपने आप से कहूँगा कि देखो भाई हम रूट हैं, बहुत ध्यान से एक एक कमांड फूक फूक के चलाना है, कोई भी गड़बड़ हमें नहीं करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि आप अपने आप को कैसे एलिवेट कर सकते हो अपनी एक्सेस को। स्यूडो एस यू आपको ये कमांड रन करना है और आप इसके बाद रूट बन जाओगे। देखो आप यहाँ पर अभी हैरी हो, एंटर मारा मैंने, पासवर्ड एक बार और पूछेगा, क्योंकि यार हो सकता है कि आप लॉगिन करके चाय पीने चले गए और पीछे से आपका दोस्त आ गया, उसने स्यूडो सू लिख दिया हो, ठीक है। तो उस चीज़ को रूल आउट करने के लिए एक बार और पासवर्ड पूछता है कि यार कहीं ऐसा तो नहीं, कोई कोशिश तो नहीं कर रहा है कुछ नेस्टी करने की। तो यहाँ पर देखो root at the rate of CodeWithHarry पर अब मैं आ गया, यानी कि अब मैं अपनी प्रिविलेज को मैंने जो है बढ़ा लिया, मैं स्यूडो प्रिविलेज लेकर अपनी रूट इसमें आ गया, अपने रूट नाम के यूज़र नेम से लॉगिन हो गया, ठीक है। मैं लॉग्ड इन तो हैरी नाम के यूज़र से ही हूँ, लेकिन मैं रूट बन चुका हूँ। तो मैं कुछ टाइम के लिए रूट बन सकता हूँ, अपने काम कर सकता हूँ और फिर वापस आ सकता हूँ हैरी नाम के यूज़र में, ताकि गलती से मैं कुछ ब्रेक ना कर दूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब मैं अगर सी डी रूट लिखूंगा तो मैं रूट के अंदर आ गया। तो देखो यहाँ पर पी डब्ल्यू डी लिखूंगा तो देखो मैं स्लैश रूट के अंदर आ गया। तो मैं वापस से पीछे जाकर अभी क्या करूँगा, मान लो मुझे जो काम करना था वो मैंने कर लिया, अब मैं लिख दूंगा एग्जिट। एग्जिट का मतलब कि रूट से एग्जिट करके वहाँ चले जाओ जहाँ पहले तुम थे। अगर मैं फिर से एग्जिट लिखूंगा तो हैरी से एग्जिट करके वहाँ चले जाओ जहाँ तुम पहले थे। कहाँ जाऊँगा मैं, अपने कंप्यूटर में आ जाऊँगा।
तो अगर अभी मैंने एग्जिट लिखा तो कनेक्शन क्लोज हो जाएगा, ठीक है। मैं एग्जिट लिख सकता हूँ, सॉरी मैंने गलत कमांड दबा दिया, मैं एग्जिट लिख सकता हूँ, मैं लॉग आउट हो चुका हूँ। तो ये देखो जैसे मुझसे यहाँ पर गलती हुई, एक मैंने गलती से कीबोर्ड में ये दबाकर एंटर मार दिया। हो सकता है मैं कुछ कॉपी करके बैठा हूँ और मैं रूट यूज़र से लॉग्ड इन हूँ और मैंने गलती से पेस्ट कर दिया और वो सारे कमांड्स चल गए और कुछ गलत हो गया सर्वर पे। तो उन सारी चीज़ों से बचने के लिए हम लोग जो है अपने रेगुलर यूज़र से लॉग्ड इन रहते हैं और रूट यूज़र से तब लॉग इन करते हैं जब हमें कुछ अच्छा काम करना है, जब हमें कुछ एक्चुअल में ऐसी चीज़ करनी है जो हम रेगुलर यूज़र से नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल कोई कमांड इंस्टॉल करना है या कुछ। तो यहाँ पर अब मैं अगर एग्जिट लिख दूंगा तो मैं बाहर आ जाऊँगा अपने कंप्यूटर के अंदर। मैं यहाँ पर आपको एग्जिट लिख कर दिखाता हूँ। मैंने एग्जिट लिखा तो लॉग आउट हो जाऊँगा मैं, कनेक्शन क्लोज हो जाएगा। आई होप ये चीज़ समझ में आप सबको आ गई, ठीक है। मैंने ये आप लोगों के लिए गाइड बनाई हुई है क्योंकि मुझे पता है वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है चीज़ों को समझने के लिए। हो सकता है कि आप आज से चार महीने बाद या हो सकता है चार दिन के बाद ये सब चीज़ें भूल जाएँ, थोड़ा सा कमांड्स भूल जाएँ। आप जल्दी जल्दी इस चीज़ को स्किम करके नीचे ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके, ठीक है यहाँ पर ये करना है, यहाँ पर ये करना है, आपको मालूम है, आप जल्दी जल्दी कॉपी करें, कॉपी करें और इसके बाद यहाँ पर कमांड्स को पेस्ट करके अपना काम चला सकें। इसलिए मैंने ये सारे कमांड्स आप लोगों के लिए लिख दिए हैं, ठीक है। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आने वाले वीडियोस में हम लोग और डिस्कस करेंगे इन सब चीज़ों के बारे में कि एक सर्वर को कैसे मेंटेन किया जाता है। अभी तक हमने क्या किया है कि एक इनिशियल यूज़र बनाया है, पहली बार लॉगिन किया है और रूट से अब हम लॉगिन नहीं करेंगे, अब हम हैरी नाम के यूज़र से, यानी कि जो non-root यूज़र है हमारा, वो हम लोग बनाएंगे और उसको बनाकर हमने उसको यूज़र प्रिविलेज दे दिया है। तो हमें जब जब स्यूडो करना होगा तब हम लोग स्यूडो कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। आई होप ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई और यहाँ पर आने वाले वीडियोस में मैं आप लोगों को और चीज़ें बताऊंगा। तब तक के लिए आप लोग इस लिंक को रखना और इसको आप लोग ज़रूर विजिट करना, पढ़ना अगर आप लोग के पास टाइम हो। मैंने बहुत डिटेल में एक एक स्क्रीनशॉट के साथ करके आप लोग को बताया हुआ है और स्क्रीनशॉट्स में भी मैंने मार्क करके सब कुछ बताया हुआ है, तो दिक्कत तो होने वाली नहीं है आप लोगों को। आई होप कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.